स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब का लाल बटन है और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो की सूचना प्राप्त होती रहे। आज जो जिस कंपनी के बारे में हम बात करेंगे, जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे, उसका नाम है Relaxo footwears लिमिटेड। तो चलिए देख लेते हैं आगे बढ़ के। आइए हम उसकी वेबसाइट पे देखिए, इनके जो प्रोडक्ट्स हैं कौन नहीं जानता, तो बताने की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स हैं फुटवेयर्स के और घर घर में पहने जाते हैं। इनके एड्स हैं, अक्षय कुमार और सलमान खान साहब इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। Relaxo footwears limited 26 अप्रैल 2019 चार बजे बीएसई पे इसका जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस था आठ सौ सत्तासी रुपये सत्तर पैसे का और बारह रुपये चालीस पैसे की डाउन साइड पे यहाँ पे क्लोज हुआ। 52 वीक लो इसने बनाया था छः सौ साठ रुपये का और हाई था नौ सौ चौबीस रुपये का। और हमने यहाँ पे देखिए पाँच सालों के मनी कंट्रोल के जो साइट है उस पर पाँच सालों के चार्ट पे हम हैं। इसने बोनस दिया था यहाँ पे जुलाई 2015 को एक पे एक, जिसके पास सौ शेयर थे उसके 200 हो गए, जिसके पास एक थे उसके दो हो गए। और हर साल यहाँ पे डिविडेंड पे करती है कंटिन्यू। मार्केट कैप इसका ग्यारह हज़ार बारह करोड़ का, एक मिड कैप कंपनी है। ईपीएस है चौदह की, पी है sixty three point zero nine की और इंडस्ट्री पी 56.71 की। तो थोड़े से वैल्यूएशन यहाँ पे महंगे दिख रहे हैं प्राइस टू अर्निंग के हिसाब से। बुक वैल्यू 61.39 और प्राइस टू बुक है 14.46 की, फेस वैल्यू एक की, डिलीवरेबल है 77.47 के। बैलेंस शीट पे यहाँ पे देखिए हम टोटल डेट जहाँ बात करें, कर्जा इस पे 125 करोड़ का है, कम है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी कर्जा है, एक के रेशियो से कम ही है। और मार्च 18 में जहाँ इसकी नेट सेल्स पाँच सौ छप्पन करोड़ की थी, वहीं जून 18 में पाँच सौ छाछठ की हो गई, बढ़त है। वहीं सितंबर 18 में 545 करोड़ की डाउन साइड है और दिसंबर 18 में सितंबर 18 के मुकाबले यहाँ पे बढ़त है, पाँच सौ इक्यावन करोड़ की नेट सेल्स है। वहीं नेट प्रॉफिट में जहाँ मार्च 18 में तिरपन करोड़ छियासी लाख की थी, छियालीस लाख की थी, वहीं जून 18 में 45 करोड़ पंचानवे लाख की हो गई। वहीं सितंबर 18 में रह गई थर्टी नाइन पॉइंट, मतलब उनतालीस करोड़ छियासी लाख की रह गई और दिसंबर 18 में वहीं 35 करोड़ बासठ लाख की रह गई, जो लगातार नेट प्रॉफिट में डाउन साइड है। तो अभी जो इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आने वाले हैं टू थाउजेंड उन मार्च उन्नीस में, मार्च उन्नीस के, वो भी देखने पड़ेंगे।
एक गुड क्वालिटी कंपनी है, सेल्स ग्रोथ इसकी है 14.41%, जो कि पीयर कंपैरिजन में देखा जाए तो जहां bata india की नेट सेल्स ग्रोथ है वो थोड़ी सी नेगेटिव में है और इसकी सेल्स ग्रोथ जो है 14.41% की, ये एक अच्छी बात है आ, मुकाबले में बाटा के, जबकि मैंने bata india का भी एक वीडियो बनाया भी था, वो भी अच्छी कंपनी नो डाउट और अच्छे रिटर्न्स भी दे दिया है उसने। EBIT growth है पाँच साल का इसमें 20.42% की और नेट डेट इक्विटी 0.37 की है। और वैल्यूएशन देखिए, देखिए महंगे वैल्यूएशन पे भी ट्रेड कर रहा है जिस हिसाब से इसका पी है। आरओसी है इसका 29.81% की, आरओई है इसका 21.08% की। फाइनेंशियल ट्रेंड फ्लैट है। और रिटर्न्स की बात कर लेते तो रिटर्न्स देखिए यहाँ पे 10 सालों में यहाँ इसने दिए हैं अट्ठाईस हज़ार छः सौ ग्यारह परसेंट के, बहुत ही बड़ा रिटर्न है इसे, ज़बरदस्त रिटर्न है इसमें। और समझिए कि ये मल्टीबैगर स्टॉक है, पाँच सालों में करीब 500% के आसपास चार सौ पचासी परसेंट और चार सालों में एक सौ इकसठ परसेंट, तीन सालों में sir seventy seven point nine three percent, दो सालों में इक्यासी परसेंट, एक साल में अट्ठाईस percent, year till date twenty बीस परसेंट के आसपास, सिक्स मंथ में भी बीस परसेंट के आसपास और थ्री मंथ्स में twenty two point seven two percent की रिटर्न है, ज़बरदस्त है। और वन मंथ में sixteen point five two percent की रिटर्न है, वन वीक में और वन डे में डाउन साइड है थोड़ी सी। तो लगातार देखिए आपको हमेशा रिटर्न दिया है इस स्टॉक ने, जब भी आपने पैसे यहाँ पे अपने इन्वेस्ट किए हैं। हाँ, ये देखिए फाइनेंशियल जहाँ ईयर ऑन ईयर पे हम लोग दो दिसंबर सत्रह के मुकाबले दिसंबर अठारह में कंपेयर करते हैं तो नेट सेल्स में 20.61% की ग्रोथ है, लेकिन नेट प्रॉफिट में 6.71% की नेगेटिव है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में भी यहाँ पे करीब ढाई परसेंट के आसपास डाउन साइड है। शेयर होल्डिंग में इन्होंने जहाँ दिसंबर अठारह में 74.2% की थी, वहीं रह गई घट के 71.02% मार्च 19 में। तो यहाँ पे थोड़ी सी इन्होंने घटाई है और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की 11 स्कीम्स हैं और एफ I I's हैं 33। इंडिविजुअल बहुत कम है इसमें 4.94%। डेढ़ रुपये का पर शेयर के हिसाब से इसने डिविडेंड दिया था और अपनी इंडस्ट्री में सेकंड नंबर पे है। तो दोस्तों अभी जिस हमारे फ्रेंड से हमारे सब्सक्राइबर दोस्त ने आ, पूछा था कि सर रिलैक्सो फुटवेयर के बारे में बताइए, इस कंपनी के बारे में बताइए, क्या इसके स्टॉक्स लिए जा सकते हैं। तो अभी तो मैंने बहुत सारी चीज़ें इसमें पंद्रह बीस चीज़ें एनालाइज की है और bata india के भी मैंने देखे, तो जहां bata india के मुकाबले मुझे ये स्टॉक थोड़ा सा उसके मुकाबले में अट्रैक्टिव लगा।
हालांकि वो भी अच्छा रिटर्न दे रहा और इसने भी अच्छा रिटर्न दिया है और मुझे लगता है आने वाले भविष्य में देता रहेगा, क्योंकि चप्पलें जूते तो घिस जाती हैं, फिर से आदमी ख़रीदता है, पहनता रहता है। ये हो गया एक इमोशनल चीज़ें, but don't make any decision based on emotions. Business में, धंधे में इमोशनल नहीं होने का। तो फ्रेंड्स, मैं मानूंगा कि अभी थोड़ा सा इसके वैल्यूएशन महंगे हैं, लेकिन अगर लंबे समय के लिए आप ख़रीदना चाहते हैं, आपका टारगेट है, अगर आपका टारगेट 10 साल में, जैसे उसने कितने ज़बरदस्त रिटर्न दिए हैं इस कंपनी ने, रिलैक्सो ने, तो अगर आपको लगता है कि भविष्य में मुझे 15 साल, 20 साल, 10 साल इस प्रकार से होल्डिंग बनानी है, तो आप धीरे-धीरे अगर और गिरावट मिलता है, अगर इसके रिजल्ट्स आते हैं और फिर नेगेटिव में आते हैं, थोड़ा सा हो सकता है कि डाउन साइड और मिल जाए तो भी ले लीजिए, लेकिन धीरे-धीरे आप एक्यूमुलेट कीजिए, इकट्ठा बाइंग मत कीजिए, है ना। ऐसी कंपनियों में बहुत ज़्यादा पैसा, हालांकि बहुत ज़बरदस्त कंपनियां, गुड क्वालिटी कंपनियां हैं, बहुत ज़्यादा लॉस मेकिंग नहीं है, क्योंकि आपने चार्ट भी देखा तो अनवरत ग्रोथ है, धीरे-धीरे आपको अच्छा रिटर्न देती जा रही हैं। तो इस प्रकार से इसमें स्ट्रेटजी के तहत एसआईपी के थ्रू आप पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इकट्ठा खरीदने की मैं सलाह बिल्कुल भी नहीं दूंगा और थोड़ा सा वैल्यूएशन अभी महंगे, अगर नीचे के लेवल मिलते हैं तो और वेल एंड गुड है। तो फ्रेंड्स, मैं यहीं पे अपना वीडियो वाइंड अप करूंगा। हाँ, लेकिन एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि कोई भी स्टॉक खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर ज़रूर मशवरा कर लें। Thanks for watching this video.